Hey guys, welcome to my channel Trickinfo. मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका आज की इस न्यू वीडियो में। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप जो slice Card है उसकी जो Payment है वो कैसे करनी है। मान लीजिए आपकी ड्यू डेट आगे की है और आपको उससे पहले ही अपनी Payment करनी है, तो मैं आपको वो भी बता देता हूँ कि आपको उसकी Payment कैसे करनी है। भाई काफ़ी लोगों ने slice Card Apply तो कर दिया, बन भी गया है, एप्लीकेशन पे भी चला रहे हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने पहली Payment नहीं करी है। और मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आपको उसकी जो Payment है वो कैसे करनी है। तो चलिए एप्लीकेशन में आपको लेके चलता हूँ मैं।
आपको अपनी एप्लीकेशन को ओपन करना है slice को, और ये ओपन हो जाएगी। आपको यहाँ पे अपना पिन डालना है और लॉगिन हो जाना है, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हैं छब्बीस सौ साठ रुपये लिखा हुआ है फरवरी स्पेंड, यानी कि मैंने फरवरी महीने में छब्बीस सौ साठ रुपये स्पेंड करे हैं। तो यही मेरा बिल है। मैं इस अमाउंट पे क्लिक कर देता हूँ और आप नीचे सारी स्टेटमेंट देख सकते हैं कहाँ कहाँ मैंने स्पेंड करे हैं पैसे और कहाँ कहाँ मेरा कैशबैक आया है, ठीक है। तो मैं इसे थोड़ा स्लाइड कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक मार्च रीपेमेंट का ऑप्शन आ रहा है, यानी कि जो मेरी बिलिंग डेट है वो एक मार्च की है। अ, मैं चाहूँ तो एक मार्च को करूँ, मगर मेरे को रीपेमेंट करनी है, यानी कि मैं पहले ही Payment करना चाहता हूँ, ठीक है। तो आज की डेट आ जाएगी यहाँ पे और आप देख सकते हैं छब्बीस सौ साठ रुपये लिखा हुआ है किस डेट में, और मैं Pay Early पे क्लिक कर देता हूँ, यानी कि मेरे को पहले ही Payment करनी है। इसके बाद आप देख सकते हैं मार्च बाईस का ऑप्शन आ रहा है, मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ और नीचे पे इन फुल, पे इन फुल पे क्लिक कर देता हूँ, क्योंकि मेरे को पूरी की पूरी Payment एक साथ जमा करनी है। तो नीचे पे नाउ का ऑप्शन आ रहा है, मैं पे पे क्लिक कर देता हूँ। पे पे क्लिक करते मेरे सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे, अ, जो मेरा Payment मेथड है वो आ जाएगा, यानी कि मेरे को फ़ोन पे करना है, पेटीएम करना है या गूगल पे करना है। तो मैं गूगल पे पे सिलेक्ट कर लेता हूँ और पे यूजिंग पे गूगल पे पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद क्या होगा, मेरा सीधा गूगल पे ओपन हो जाएगा और यहाँ पे मेरे को क्या करना है, अपना गूगल पे का जो पिन है वो डालना है। पे, ओ, पे मेरे को मैं पिन डाल देता हूँ। इसके बाद मेरे को यहाँ पे अपना बैंक सेलेक्ट करना है और पे नाउ पे क्लिक करना है। इसके बाद मैंने बैंक का पिन डाल दिया और ये मेरी जो Payment है ये प्रोसेस में चल रही है। आप देख सकते हैं सक्सेसफुल हो चुकी है मेरी Payment. अभी ऑटोमेटिक बैक हो जाएगा और ये हमारा slice की एप्लीकेशन में ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं मेरे को एक स्क्रैच कूपन भी मिला है यहाँ पे। मैं इसे स्क्रैच कर लेता हूँ, मेरे को यहाँ पे भी तीन रुपये मिल चुके हैं, यानी कि Payment करने के बाद भी मेरे को एक Payment और मिल चुकी है। मैं इसे बैक करके आपको दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं रीपेमेंट सक्सेसफुल, मेरी जो Payment है सक्सेसफुल हो चुकी है। अब मैं आपको इसमें ऑल राइट करके बैक करके भी दिखा देता हूँ, अ, कि मेरा जो बिल आ रहा था वो ज़ीरो हो गया कि नहीं हो गया, ठीक है। तो मैं फटाफट से ऑल राइट पे क्लिक कर देता हूँ। अब आप देख सकते हैं मेरे पे एक मैसेज और आ चुका है। अ, मैं मैसेज भी आपको दिखा देता हूँ एक बार पढ़ के। Hi Rahul, your repayment successful हो चुकी है, ठीक है ना। आप देख सकते हैं मेरे पे मैसेज भी आ गया मेरे रजिस्टर्ड नंबर पे और यहाँ पे भी ज़ीरो लिमिट आ रही है। और ये सारी की सारी स्टेटमेंट है कि मैंने कहाँ कहाँ पैसे स्पेंड करे हैं और कहाँ कहाँ मेरे पैसे आए हैं।
मैं आपको बैक करके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं मेरा फरवरी स्पेंड जीरो हो चुका है, ठीक है। अब आप सबसे नीचे देखिए मेरी एक प्रोफाइल फ़ोटो आ रही है, इसके बराबर में मेरी लिमिट शो कर रही है एक लाख तिहत्तर हज़ार और मेरे इसमें तीन रुपये और एक्स्ट्रा आ रहे हैं जो कि मैंने अभी Payment करी है, तो मेरे को तीन रुपये का इसमें कैशबैक भी मिला है। यानी कि मेरा फरवरी मंथ का जो भी स्टेटमेंट था वो मैंने क्लियर कर दिया है, ठीक है। अब मेरी कोई भी Payment नहीं बची है, तो इसी तरीके से आपको Payment करनी है।
तो ठीक है गाइस, जैसा कि आप लोगों ने देखा कितना आसान था इसका Payment करना और एक दो स्टेप थे और हमारी Payment आराम से हो गई। आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम किसी भी तरीके से यूपीआई के थ्रू इसकी Payment आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसा कि भाई काफ़ी लोगों ने जो slice Card बनवा रखा है, अच्छी बात है, लेकिन जिन लोगों को नहीं पता slice Card के बारे में, उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है, जहां पे जाके आप देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा उस वीडियो का, और आप slice Card बनवाइए, उसका बेनिफिट लीजिए। साथ ही आपको इसमें बहुत सारे बेनिफिट मिलेंगे, कैशबैक वगैरह मिलेंगे। सबसे अच्छी बात है, अगर आप अभी रेफर करके किसी को slice Card बनवाते हैं किसी का, तो तीन सौ रुपये आपको भी मिलेंगे, साथ ही जिसका बनेगा उसे भी मिलेंगे। आप जितने भी अमाउंट यूज़ करेंगे और उसका Payment करेंगे उसका आपको एक परसेंट मिलेगा। और इसमें काफ़ी सारे पॉइंट्स होते हैं, जब आप उन्हें क्रॉस कर देते हैं तो आपका जो कैशबैक है वो दो परसेंट हो जाएगा। और इसमें और भी लिमिट दे रखी है, कैशबैक तीन परसेंट भी हो सकता है। मान लीजिए आपने दस हज़ार Payment कर दी, ठीक है, दस हज़ार आपने Payment कर दी, उसका जो कैशबैक होगा तीन सौ रुपये होगा, तो काफ़ी ज़्यादा होता है भाई। हम लोगों ने अक्सर देखा है कि भाई हम कार्ड यूज़ कर रहे हैं और हमारा कैशबैक लग रहा है, बट इसके अंदर क्या है, आपको कैशबैक उल्टा मिलेगा, ठीक है। तो जल्दी से जाइए उस वीडियो को देखिए और अपना slice Card Apply कर दीजिए। तो COMMENT बॉक्स में बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। तो guys thanks for watching this video and subscribe this channel.